OMSHANTI। Navratri साल में दो बार आते हैं और ये विशेष समय होता है समय परिवर्तन का, और हमारे शरीर में भी इस परिवर्तन के अनुसार अपने आप को परिवर्तन करना। इसलिए हमारे विद्वानों ने विशेष रूप से कुछ गाइडलाइंस दी, कुछ नियम बताए ताकि हमारा जीवन श्रेष्ठ बन सके, जिसके लिए आगे चलकर ब्राह्मणों ने या कहें कि विद्वानों ने कुछ इस प्रकार के मंत्र, कुछ इस प्रकार के श्लोक, कुछ इस प्रकार की कहानियां बनाई। अब उन्होंने अलग-अलग तरीके से फिर अपनी अभिव्यक्ति भी देना शुरू कर दिया। तो हमें बताया गया, क्योंकि मैं ब्राह्मण का बेटा हूं, मैं भी यही बताता आ रहा था कि भाई ये मंत्र को जाप करो, मंत्र का उच्चारण करो, जिससे देवी प्रसन्न हो जाए। उसके लिए पुराणों में, अलग-अलग पुराणों में कहानियां भी लिखी गई हैं, जिनकी कहानियां अलग-अलग से जोड़कर, मंत्र जोड़कर, आरती जोड़कर उसका महत्व स्पष्ट करने का प्रयास किया गया, लोगों को उसके प्रति जागरूक किया गया। आज से हम नौ दिन के लिए नौ कहानियां जो दी गई हैं वो प्रतिदिन के हिसाब से हम कहानी सुनेंगे और उस कहानी के मंत्र के सही अर्थ को भी जान जानेंगे। जब सही अर्थ हमें समझ में आ जाएगा तो उसका लाभ भी हम ले सके। केवल शब्दों के उच्चारण से कुछ लाभ नहीं होगा। जब हम अच्छी तरह मंत्र के अर्थ को जान जाएं, भाव को समझ जाएं, उसको हम अपने जीवन में लेकर आए। सबसे पहले मैं आपसे चर्चा करना चाहूंगा, मंत्र किसे कहते हैं। जैसे मंत्री होता है उसका काम है सलाह देना, और मंत्र माना सलाह। मंत्री सलाह देने वाला और मंत्र माना सलाह। हमारे ऋषियों ने, जिन्होंने इन देवियों के बारे में कुछ लिखा, उनको हमने श्लोक या मंत्र कहा, क्योंकि उसमें हमें कुछ ना कुछ सलाह दी गई। अब उस सलाह को समझना चाहिए या उस सलाह को रटना चाहिए, ये आप सभी विचार करो। यदि आप समझते हैं सलाह को रटना चाहिए तो रटते रहिए, आपका पार्ट है। परंतु महत्व तब है जब आप सलाह का मंथन करें, सलाह को समझेंगे, सलाह के आधार पर अपने जीवन को बनाने का प्रयास करें। जितना जितना आपने अपना जीवन श्रेष्ठ बनाया वो आपके काम आएगा, उससे आपका जीवन श्रेष्ठ बनेगा। तो हम आज से कैसे हमारा जीवन श्रेष्ठ बने, उन कथाओं को सुनकर सच्चाई को समझें और हम उन मंत्र के आधार पर जीवन को बनाएं। तो सबसे पहला Navratri जो होता है उसमें विशेष दुर्गा जी के पहले स्वरूप में शैलपुत्री के नाम से जानी जाती। पार्वती के ही आठ नाम दिए गए हैं। पहला नाम उनका शैलपुत्री के नाम से जाना जाता है। यह नौ दुर्गाओं में प्रथम दुर्गा है। पर्वतराज हिमालय के घर पुत्री के रूप में उत्पन्न होने के कारण इनका नाम शैलपुत्री, क्योंकि पर्वत से, हिमालय पर्वत के घर इसने जन्म लिया। Navratri पूजन में प्रथम दिवस इन्हें की पूजा और उपासना की जाती है। इनका वाहन वृषभ, आप देख रहे हैं चित्र में बैल की सवारी करती है।
और <clears throat> इसलिए ये देवी वृषारूढ़ा के नाम से भी जानी जाती है। इस देवी ने दाएँ हाथ में त्रिशूल धारण कर रखा है और बाएँ हाथ में कमल सुशोभित है। यही सती के नाम से भी जानी जाती है। तो इसके लिए जो मंत्र है, वंदे वांछित लाभाय चंद्र अर्धकृत शेखराम वृषारूढ़ाम शूलधराम शैलपुत्रीम यशस्विनी। अब मैं वंदना करता हूँ, ध्यान से समझना है मंत्र के अर्थ को। मैं वंदना करता हूँ वांछित लाभ प्राप्त करने के लिए चंद्रा अर्धकृत, चंद्र अर्धकृत आधे चाँद, जैसे शंकर जी के जटा में चाँद दिखाते हैं तो उनके उस प्रकार से श्रेष्ठ वृषारूढ़म, वृष पर बैठी, वृषभ पर बैठी हुई, बैल पर सवारी करने वाली, शूल को धारण करने वाली शैलपुत्री, तुम यशस्विनी हो, तुम हमारी इच्छाओं को पूरा करो। हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं, हम प्रार्थना कर रहे हैं कि हमारी इच्छाओं को पूरा करो। यदि कहने से ही इच्छाएँ पूरी हो सकती हैं तो कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। रोजाना सवेरे उठो और साधारण भाषा में जो भी चाहिए वो इनको कहो और ये आपको दे देंगे। ये दुकान खोल रखी है इन्होंने। विचार करना है इस बात पर, क्या हम रोजाना भिखारी बन के मांगते रहें और मूर्ति के आगे, चित्र के आगे या बिना ही चित्र के अपनी बुद्धि के अंदर उनको विराजित करके नहीं मिलेगा। ऐसे कुछ भी मिलने वाला नहीं है। यदि किसी को मिले तो मेरे को बताएगा, और मैं गारंटी देता हूँ कि मैं सारी दुनिया की इच्छाएँ पूरी करने वाली इस माता के सामने सबको बिठा दूँगा, सारी दुनिया को बिठा दूँगा। सारी दुनिया एकदम ऐसे सीधी हो जाएगी जिसमें जरा भी किसी भी प्रकार की कोई हलचल नहीं दिखाई देगी।
जितना ध्यान से कहोगे उतना ध्यान से मैं बुलवा दूँगा, परंतु एक शर्त है कि जो उनकी इच्छा हो वो पूरी हो जानी चाहिए। और मैं गारंटी देता हूँ कभी नहीं हो सकती, कभी नहीं हो सकती। किसी की यदि इच्छा पूरी हुई भी है तो केवल उसके पूर्व कर्मों के आधार पर हुई है। उसने कुछ ऐसे कर्म किए हुए हैं जिसके आधार से उसका वो कार्य पूरा हो गया, अदरवाइज काम पूरा नहीं हो सकता, कोई काम नहीं हो सकता। इस बात को हमें बहुत बहुत अच्छी तरह से समझ लेना, कर्मों की गति को बहुत अच्छी तरह से समझना है। जो करेगा सो पाएगा, बिना किए कभी नहीं मिल सकता, चाहे वो आपने इस जन्म में किया हो या किसी भी जन्म में किया हो। ऐसे मांगने से काम नहीं होता। ये बात अपनी बुद्धि में बहुत अच्छी तरह से धारण करें। एक बार जब सती के पिता प्रजापति दक्ष ने यज्ञ किया तो इसमें सारे देवताओं को निमंत्रित किया, पर अपने दामाद भगवान शंकर को नहीं किया। सती अपने पिता के यज्ञ में जाने के लिए विकल हो उठी। शंकर जी के ना, शंकर जी ने कहा कि सारे देवताओं को निमंत्रित किया गया है, उन्हें नहीं, ऐसे में वहां जाना उचित नहीं है। परंतु सती संतुष्ट नहीं हुई। सती का प्रबल आग्रह देखकर शंकर जी ने उन्हें यज्ञ में जाने की अनुमति दे दी। सती जब घर पहुंची तो सिर्फ मां ने ही उन्हें स्नेह दिया। बहनों की बातों में व्यंग्य और उपहास के भाव थे। भगवान शंकर के प्रति भी तिरस्कार का भाव था। दक्ष ने उनके प्रति अपमानजनक वचन कहे, इससे सती को क्लेश हुआ और वे अपने पति का ये अपमान न सहन सकी, सहन कर सकी और योग अग्नि में, ध्यान दें, यज्ञ अग्नि नहीं कहा है, योग अग्नि, जबकि मेरे ख्याल से यहाँ लिखा जाना चाहिए कि उसने उस यज्ञ की आग के अंदर अपने आप को जलाकर भस्म कर लिया। इस दारुण दुख से व्यथित होकर शंकर भगवान ने तांडव करते हुए उस यज्ञ को विध्वंस कर दिया और ये सती अगले जन्म में शैलराज हिमालय की पुत्री के रूप में जन्मी और शैलपुत्री कहलाई। शैलपुत्री का विवाह भी फिर से भगवान शंकर से हुआ। शैलपुत्री शिव की अर्धांगिनी बनी। इनके महत्व और शक्ति अनंत है। अनन्य नाम सती, पार्वती, वृषारूढ़ा, हेमवती, भवानी भी और इन्हें देवी के नाम अन्य नाम भी दिए। यहाँ सबसे पहला प्रश्न, नाम इसका रखा गया है पार्वती।
पर्वतराज की पुत्री, जबकि बेटी वो दक्ष की थी। बाद में इसने जन्म लिया। आप परम पिता परमात्मा शिव, जिनके कारण इन्हें शिव शक्तियाँ कहा जाता है, हमें ये समझ लेना है कि वो कौन है। क्योंकि यहाँ हमें जो समझने की ज़रूरत है, वो ये समझने की ज़रूरत है शिव और शंकर। क्योंकि आज सारी दुनिया शिव और शंकर को एक समझती है। ये समझते हैं कि शिव भी वही है और शंकर भी वही है। आज हम थोड़ा ध्यान से देखेंगे कि शिव शक्तियाँ इन्हें क्यों कहा जाता है, शंकर के साथ क्यों इनका संबंध जुड़ा, ऐसी क्या बात है जिसके कारण इनको शंकर के साथ संबंध जोड़ने के लिए कहा गया। शिव सारे संसार की आत्माओं का कल्याण करने वाला है और उस कल्याणकारी पिता परमात्मा शिव को सभी याद करते हैं। अब शंकर जी भी हम ध्यान से देखेंगे कि कैसे शिव को याद करते हैं। हम इस चित्र में देख रहे हैं, हमारे सामने शिव भी है और शंकर भी है। देख रहे हैं हम इस चित्र के अंदर शिव भी और शंकर भी। आज तक हम इन दोनों को एक समझते थे, परंतु आज हम थोड़ा ध्यान से देखेंगे कि इन दोनों में भी क्या अंतर है। हमारे सामने शिवलिंग भी है और शंकर जी भी है, और यहाँ यदि हम देखें इस चित्र के अंदर, एक ही चित्र के अंदर हम इन दोनों को भी देख सकते हैं कि शंकर जी के आगे शिवलिंग रखा हुआ है, शंकर जी के आगे शिवलिंग रखा हुआ है, आप देख रहे हैं। यदि दोनों एक हैं तो उनके आगे शिवलिंग रखने की क्या जरूरत। हमें बहुत अच्छी तरह से इस बात को समझना है, बहुत ध्यान से इस विषय को देखना है, क्योंकि जब तक हमें कोई बात समझ में नहीं आएगी तब तक हम कुछ नहीं कर सकते। तो हमें सबसे पहली बात ये समझनी है कि शिव और शंकर दोनों क्या एक हैं या अलग-अलग हैं। पहली बात ध्यान से देखें कि दोनों का रूप एक है। आपके सामने शंकर भी है और शिवलिंग भी है। यदि दोनों एक हैं तो उनका रूप मिलना चाहिए। एक को पूरा शरीर दिखाया है और एक के हाथ, पैर, नाक, मुंह, आंख, कान कुछ भी नहीं।
दोनों का रूप नहीं मिलता, दोनों का नाम नहीं मिलता। आज तक किसी ने गलती से भी शिवलिंग को शंकरलिंग नहीं कहा। शिवरात्रि मनाते हैं, कभी शंकर रात्रि नहीं मनाते। शिव शंकर कहते हैं, शंकर शिव नहीं कहते। पहले बाप का नाम, फिर बच्चे का नाम। शिव आलय कहा जाता है, कभी शंकर आलय नहीं कहा जाता। दोनों का नाम अलग अलग, दोनों का रूप अलग है, दोनों का नाम अलग है, दोनों का काम अलग है। शंकर तीसरा नेत्र खोलते तो परले कर देते, शिव कल्याणकारी। और हम ध्यान से देखें तो शंकर जी देखो कि माला जाप कर रहे हैं, कह रहे हैं ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। शंकर जी माला जाप कर रहे हैं, शिव को याद कर रहे हैं और कह रहे हैं मुझ आत्मा का शिव को नमस्कार। ओम नमः शिवाय, ओम नमस्कार करता है शिव को। यहाँ ओम का अर्थ है आहम ज्योति स्वरूप आत्मा नमस्कार करती हूँ शिव को। जब शंकर जी शिव को नमस्कार कर रहे हैं, इसका मतलब दोनों अलग अलग हैं। ये भी देखो एक मंत्र है, ओम नमः शिवाय। परंतु कमाल की बात है, कोई इस मंत्र का अर्थ नहीं समझता कि मैं आत्मा नमस्कार करती हूँ शिव को। कितनी बार नमस्कार करना चाहिए शिव को? कहेंगे 108 बार तो कम से कम ओम नमः शिवाय बोलना चाहिए। अच्छा, अब आपका बेटा आपके सामने आए, आपको 108 बार कहे पिताजी नमस्ते, पिताजी नमस्ते, या माताजी नमस्ते, माताजी नमस्ते, माताजी नमस्ते, माताजी नमस्ते, कैसा लगेगा? अच्छा लगेगा? एक बार कहेंगे अच्छा बच्चे, अच्छा बच्चे। यदि 108 बार बोले तो कहेंगे पागल हो गया तो। तो क्या परमात्मा को 108 बार नमस्ते करने का कोई लाभ मिलने वाला है? जितने भी दुनिया के अंदर ओम नमः शिवाय बोलते हैं, एक भी ओम नमः शिवाय का अर्थ नहीं जानता। यदि वो एक भी ओम नमः शिवाय का अर्थ जानता होता तो ओम नमः शिवाय नहीं बोलता। क्योंकि मैंने भी माला जाप किया, मुझे भी जब तक अर्थ मालूम नहीं था मैं भी माला बैठकर जप रहा था। परंतु अब परमपिता परमात्मा ने आकर स्वयं समझाया, बच्चे ओम नमः शिवाय का अर्थ है मैं आत्मा नमस्कार करती हूँ शिव को, मुझ परमात्मा को आप नमस्कार कर रहे हैं, कितनी बार नमस्कार करेंगे?
तो परम पिता परम आत्मा शिव, परमात्मा शंकर नहीं कहेंगे। हमें बहुत अच्छी तरह से समझना है। कहा भी जाता है ब्रह्मा देवताए नमा, विष्णु देवताए नमा, शंकर देवताए नमा। ब्रह्मा, विष्णु और शंकर, इन तीनों को देवता कहा जाता है, इन तीनों को परमात्मा नहीं कहा जाता। ब्रह्मा परमात्मा नमा नहीं बोला जाता, विष्णु देवताए नमा, शंकर देवताए नमा कह देते हैं विष्णु भगवान, ब्रह्मा भगवान, शंकर भगवान, परंतु ये भगवान नहीं है। इन तीनों का भी पिता परम आत्मा शिव है, जो अशरीरी है, जो अजन्मा है, जो ज्योति है, जिसे सारे संसार के धर्म परमात्मा मानते हैं। एक धर्म वाला जिसे परमात्मा मानता हो और दूसरा धर्म वाला उसे परमात्मा ना मानता हो तो वो परमात्मा नहीं है। परमात्मा वो होगा जो सारे संसार के धर्मों द्वारा माना जाए। तो कौन है जिसको सारे संसार का धर्म परमात्मा मानता है? वेदों में परमात्मा के लिए ओम, ओम का हिंदी में अर्थ है ज्योति, इसलिए हम जागरण करते हैं तो जलाते हैं ज्योति। पूजा करेंगे, पाठ करेंगे, कोई भी धार्मिक काम करेंगे, जलाएंगे ज्योति। मंदिर किसी भी देवी देवता का हो, वहां पर रखेंगे ज्योति। गुरुद्वारे में चले जाओ, वहां भी जला के रखते हैं ज्योति। किसी किसी गुरुद्वारे में नहीं भी जलाते। और चर्च में चले जाओ तो वहां भी मोमबत्ती जला के रखते हैं और वो भी कहते हैं कि खुदा, गॉड इज लाइट, भगवान जो है वो एक लाइट। जैन मंदिर में जाओ वहां भी ज्योति, बौद्ध मंदिर में जाओ वहां भी ज्योति। यहाँ तक कि मुसलमान भाई हज करने जाते हैं, वहां भी गोल काले रंग का एक पत्थर रखा हुआ है जिसे वो अपनी भाषा में कहते हैं सांग ए अस्वद, सांग ए अस्वद। ये देख रहे हैं मक्का के अंदर गोल काले रंग का एक पत्थर रखा हुआ है जिसे वो अपनी भाषा में सांग ए अस्वद कहते हैं, जिसका अर्थ होता है एक खुदा का पत्थर। खुदा नहीं कहते, खुदा का यादगार पत्थर कहते, खुदा का यादगार पत्थर। हम जिसे शिवलिंग कहते हैं, हम जिसे शिवलिंग कहते हैं वो सबसे पहले राजा विक्रमादित्य ने सोमनाथ के मंदिर में डायमंड रख के कहा था, देखो जैसे डायमंड सारे संसार के अंधेरे को दूर करता है, ऐसे परमात्मा भी तमसो मा ज्योतिर्गमय करता है। परमात्मा प्रकाश का एक स्रोत है।
इसलिए भारत के जो प्राचीनतम मंदिर हैं, अब वो सारे हीरा तो नहीं रख सकते थे, उन्होंने वहां पर गोल पत्थर रखा और उसका नाम रखा ज्योतिर्लिंग, क्योंकि परमात्मा ज्योति है और ये उसका यादगार है, इसलिए उसका नाम रखा गया ज्योतिर्लिंग। बाद में फिर इसका नाम रखा गया शिवलिंग। परमपिता परमात्मा शिव है और ये उसका यादगार है, इसलिए उसका नाम रखा गया शिवलिंग। और पार्वतन से आई हुई हम आत्माएं पार्वतियां, पार्वती परमात्मा ने आके समझाया, बच्चे पार्वतन परम धाम से हम आत्माएं आई हैं, इसलिए आप आत्माएं हो पार्वतियां। मैं आकर केवल एक पार्वती को कथा नहीं सुनाऊंगा, मैं अमर कथा सुनाता हूं सब पार्वतन से आई हुई आत्माओं। आप परम पिता परमात्मा आकर अमर कथा सुनाते। अमर कथा में हमें बताया जाता, पहला पहला पाठ पढ़ाया जाता कि आप आत्माएं मुझ परमात्मा की संतान हो। ये शरीरधारी शरीर के पिता तुम्हारे अलग अलग हैं, मैं तुम आत्माओं का पिता हूं। तुम भी पारवतन से आए हो, मैं भी पारवतन से आया। तुम पार्वतनी आत्माएं पार्वतियां हो, इस संसार में आकर इस शरीर के साथ खेल करते करते गलती से आपने अपने आप को मरने वाला शरीर समझ लिया है। वास्तव में आप ये शरीर नहीं हो, आप इस शरीर को चलाने वाली आत्मा हो। आप आत्मा हैं तो इस शरीर की वैल्यू है, आप आत्मा नहीं है तो इस शरीर की कोई वैल्यू नहीं। इस शरीर का संबंध आत्मा के साथ ही है। आत्मा है तो शरीर की वैल्यू है। जैसे ही आत्मा इस शरीर से अलग हुई, इस शरीर की कोई वैल्यू नहीं। बहुत अच्छी तरह से समझना है, जब तक इस जीव के अंदर आत्मा आती है तो ये चलता फिरता शरीर बनता है, परंतु जैसे ही आत्मा निकली तो ये शरीर मिट्टी है, इसे जला दिया जाए, दफना दिया जाए, कुछ भी कर दिया जाए। तो वास्तव में जब तक आत्मा है तो ये शरीर काम करता है, जब तक आत्मा है सब इस शरीर को भी प्यार करते हैं। वास्तव में प्यार उनको आत्मा से ही होता है। तो हमें बहुत अच्छी तरह से समझना है, हम हैं, हम आत्मा हैं, हम ये शरीर नहीं है। आत्मा एक शरीर छोड़ दूसरा लेती है, दूसरा शरीर छोड़ तीसरा लेती है, आत्मा शरीर बदलती रहती है।
आत्मा कभी मृत्यु को प्राप्त नहीं होती, शरीर का जन्म होता है और शरीर की मृत्यु होती है। आत्मा तो जाकर दूसरा शरीर ले लेती, दूसरा शरीर छोड़ा तीसरा ले लेती है, क्योंकि आत्मा तो अमर है। ये है परमपिता परमात्मा द्वारा आकर हम सब आत्माओं को अमर कथा के पहले पाठ से ही हमें अमर करना। अब जितना जितना हम इस बात को समझते जाएंगे, हम अमर होते जाएंगे। हम पार्वती हैं, हम जन्म लेते रहते हैं, परंतु हम परमात्मा की संतान रहते। शरीर के पिता हर जन्म में हमारा अलग अलग हो जाएगा, परंतु हम आत्माओं का पिता परमात्मा परमानेंट एक है, जो कभी बदलता नहीं। तो परम पिता परमात्मा हमारा परमानेंट पिता है, परमानेंट सज्जन है, परमानेंट साजन है, जो आकर हम सारे संसार की आत्माओं का कल्याण करते हैं। तो अब परमात्मा आकर हम सारे संसार की पार्वतियों को, इसमें मेल या फीमेल नहीं होता, सब आत्माएं पार्वतियां हैं, सब पार्वतियों को अमर कथा सुना रहे हैं, पतित से पावन बनाने की श्रेष्ठ कहानी सुना रहे हैं, श्रेष्ठ विधि सिखा रहे हैं, जिस पर चलकर आप पुनः सतयुग के देवता बने। तो आप सतयुग का फिर से देवता बनना है तो, पतित से पावन बनना है तो, नरक से स्वर्ग में जाना है तो, दुख की दुनिया से सुख की दुनिया में जाना है तो परमात्म डायरेक्शन पर अपने आप को श्रेष्ठ बनाना। परमपिता परमात्मा आकर दूसरी बात जो हमें सिखाते हैं, कर्मों की गति, जिसके आधार पर मैंने उस मंत्र के अंदर आपको बताया कि हर आत्मा जो करेगी वो पाएगी। परमपिता परमात्मा कहते, बच्चे आपने जिस आत्मा को सुख दिया है वही आत्मा आपको सुख देगी, आपने जिस आत्मा को दुख दिया है वही आत्मा दुख देगी। जितना सुख दिया है, जितना दुख दिया है, उतना ही मिलेगा और उसी से मिलेगा जिसको दिया है। ये नहीं कि मैंने सुख तो दिया राम को और सुख, सुख देने के लिए आ जाए श्याम, नेवर, कभी नहीं आएगा। कर्म करूं तो मैं फल मिल जाए मेरी माँ को, मेरे पति को, मेरे बच्चे को, नेवर, कभी नहीं मिलेगा। हर आत्मा जो कर्म करेगी उसी आत्मा को उसके कर्मों का फल मिलेगा। ये दो बातें यहाँ पर मैं संक्षिप्त में आपको बता रहा हूँ और आगे विस्तार से जानने के लिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कर्मों की गति पर आपको सारा समझाया है। कोई भी बात बिना क्रिया के नहीं हो सकती। हम करें कुछ और मिले कुछ, ऐसा नहीं हो सकता।
हम जैसा करेंगे वैसा हमको मिलेगा, जितना करेंगे उतना मिलेगा, जितना हम दुनिया को सुख देंगे उतना हमें सुख मिलेगा और उन्हीं से मिलेगा। दुख भी उन्हीं से मिलेगा, उतना ही मिलेगा। जिनको हमने सुख व दुख नहीं दिया वो हमें मिल नहीं सकते। वहाँ उनके साथ हमारा कार्मिक अकाउंट नहीं है, वो हमें कभी नहीं मिल सकते। केवल वही हमारे संबंध संपर्क में आएंगे जिनके साथ हमारा कार्मिक अकाउंट है। तो इस प्रकार से हमें समझ में आ रहा है कि हम आत्माओं ने जो किया वो हमको मिलना है। पार्वती हम हैं, कोई और पार्वती नहीं है जिसको परमात्मा आकर ज्ञान सुनाए। नाम हमारे कुछ भी रख दिए जाए, परमात्मा कहते बच्चे मैं तुम्हारे साथ सर्व संबंध निभाने के लिए आया हूं, तुम मुझे जिस संबंध से याद करेंगे मैं उस संबंध में आपके लिए हाजिर हूं। तो शरीर के नाम हमारे अलग-अलग कुछ भी हो सकते हैं, परंतु परम पिता परमात्मा हम सारे संसार की आत्माओं का पिता है और वो सर्व संबंध जिसके साथ हम कहते आए, त्वमेव माताश्च पिता त्वमेव, त्वमेव बंधुश्च सखा त्वमेव, त्वमेव विद्याश्च द्रविणं त्वमेव, त्वमेव सर्व मम देव देव। परमात्मा एक कैसे आकर जिसका शरीर नहीं है वो आकर हमारे साथ सर्व संबंध निभाते हैं, क्योंकि कोई भी शरीर द्वारा शरीरधारी पिता हो सकता है, टीचर हो सकता है, परंतु तो कितने रिश्ते बनाएगा? पिता पुत्र नहीं हो सकता, पिता भाई नहीं हो सकता, पिता माँ नहीं हो सकता, पिता पत्नी नहीं बन सकता, पिता नौकर नहीं बन सकता, मतलब हर एक के लिए। परंतु यहाँ परम पिता परमात्मा कहते बच्चे तुम मुझे जिस भी संबंध में याद करो मैं आपके साथ वो सारे सारे संबंधों को निभाने के लिए हर वक्त तैयार। इस प्रकार हमें समझ में आ रहा है ये सारे नाम अलग-अलग दिए गए और अच्छी तरह से आप इनको समझना चाहें तो आपको निमंत्रण है कि आप पूरे विश्व में कहीं भी प्रजापिता Brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सभी 140 देशों में हमारे सेवा केंद्र हैं। आप जहां भी रहते हैं वहां गूगल में आप डालेंगे तो प्रजापिता Brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय, तो आपके नज़दीक जो भी सेंटर होगा वो आपको मिलेगा। और यदि आपके मन में कोई प्रश्न हो, कोई बात आपको पूछनी हो या कोई बात अभी स्पष्ट ना हुई हो तो आपका अधिकार है इसी नंबर पर nine two one three one zero six nine eight six पर व्हाट्सएप करें लिख करके, बोल करके, पर तो फ़ोन नहीं, फ़ोन में टाइम नहीं दे सकते कि हम आपके साथ घंटा आधा घंटा बात कर सकें, आपके साथ बहस कर सकें, आपके प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं, परंतु बहस करने का नहीं। कोई बहुत ज़रूरी बात हो एक आधे मिनट के लिए तो आप फ़ोन कर सकते हैं। कोई बात जस्ट डाउट है उसको शॉर्ट में बताएं और क्लियर करें। OMSHANTI.